Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे MEBENDAZOLE MEDICINE के बारे में। तो हम जानेंगे उसके BASIC USE के बारे में और करेंगे डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी और समझेंगे कि, कि उसकी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होती है, डोजेस वगैरह क्या होते हैं, contra indication and SIDE EFFECTS को हम सीखेंगे ये लेक्चर के अंदर डिटेल में। तो expert LECTURE by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being one lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, VIDEO LECTURE PharmaRocks के मोबाइल ऐप के ऊपर। तो अगर आपके पास Android ऐप है तो डाउनलोड कर सकते हैं Android application Google Play Store पर से, iPhone है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तब समझिए MEBENDAZOLE के बारे में। तो MEBENDAZOLE is an anthelmintic और एंटी वॉर्म मेडिकेशन। तो उसका जो फार्माकोलॉजिकल क्लास जो हम कहे तो एंथेलमेंटिक कही जाती है उसको, और एंटी वॉर्म मेडिकेशन भी उसको कहा जाता है। MEBENDAZOLE affect the permeability of the cell membrane, thereby killing the worms that cause the infection and stop the infection from spreading. कि हमारे इंटेस्टाइन के अंदर हमें पता हो कि अलग-अलग ये वॉर्म्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं, कि जो आप यहाँ पे डायग्राम के अंदर ये देख रहे हैं। तो ये वॉर्म्स क्या करते हैं, आपकी बॉडी के अंदर इन्फेक्शन करते हैं, कि जो इन्फेक्शन होता है उनके कारण उनको हम वॉर्म इन्फेक्शन कहते हैं। अब ये वॉर्म इन्फेक्शन को रोकने के लिए, उसको आगे जो स्प्रेड होने से रोकने के लिए, साथों साथ उसको स्टॉप करने के लिए हम ये MEBENDAZOLE के मेडिसिन्स जो है वो देते हैं पेशेंट्स को। एंड इसकी जो मैकेनिज्म हो ये क्या करती है कि परमिएबिलिटी जो होती है सेल मेम्ब्रेन की, उसके ऊपर अफेक्ट करती है किसी भी वॉर्म का, जिसके कारण आगे जाके उनकी डेथ हो जाती है, किल होते हैं और आपकी बॉडी में से बाहर निकल जाते हैं। So it is use to treat the worm infection की जो अलग-अलग वॉर्म्स होते हैं, पैरासाइट्स होते हैं, उनको किल करके ये अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देती है और अलग-अलग टाइप के वॉर्म इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए MEBENDAZOLE जो है वो यूज़ किया जाता है। तो एंथेलमेंटिक जो आपने समझा नाम, तो एंथेलमेंटिक मतलब कि कृमिनाशक, कि एंथेलमेंटिक क्लास के जितने भी मेडिकेशन है वो ये अलग-अलग टाइप के जो कृमि होते हैं, कि आपके पेट के अंदर जो कृमि होते हैं ऐसा आप बात करते हैं, तो वो कृमि को रोकने के लिए, उनकी ग्रोथ इनहिबिट करने के लिए, साथों साथ उसको आपकी बॉडी में से बाहर निकालने के लिए एंथेलमेंटिक जो है वो यूज़ किए जाते हैं।
तो बहुत सारे अलग अलग जो एंथेलमेंटिक क्लास के ड्रग है उसी में से ये एक पॉपुलर मेडिकेशन है that is a mebendazole. तो यहाँ पे जो लिखा है वो आप खास समझिए कि anthelmintics are a group of anti parasitic drug. ये इनके लिए वर्ड खास इंपॉर्टेंट है, एंटी पैरासाइटिक, बिकॉज ये जो जितने भी वॉर्म्स होते हैं कि ये वाला जो आप वॉर्म देख रहे हैं कि जो काफ़ी साइज़ में जो है वो काफ़ी लंबा है, आप देख सकते हैं। तो ऐसे जो वॉर्म्स होते हैं उनको कील करके अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं, जिसके कारण उनको एंटी पैरासाइटिक मेडिकेशंस कहा जाता है और वो एक्सपेल करवाते हैं आपकी बॉडी में से बाहर, एक्सपेल आउट करवाते हैं ऐसे वॉर्म्स को, और आपकी बॉडी के ऊपर कोई ऐसे हार्मफुल इफेक्ट भी नहीं छोड़ते, डायरेक्टली उनकी एक्शन रहेगी ये वॉर्म्स के ऊपर। तो यहाँ पे इसीलिए लिखा है कि without causing significant damage to the host, मतलब कि जो होस्ट होता है उसकी बॉडी को कोई भी नुकसान नहीं करवाता। कि जैसे ये कोई ह्यूमन का इंटेस्टाइन है तो आपके इंटेस्टाइन के अंदर रहा ये वॉर्म आप देख रहे हैं, बट जब आप MEBENDAZOLE यूज़ करेंगे तो MEBENDAZOLE से ये जो ये अंदर का जो ये आप लाइनिंग देख रहे हैं, ये पूरा जो मेम्ब्रेन देख रहे हैं इंटेस्टाइनल, तो इसके ऊपर कोई भी हार्मफुल इफेक्ट नहीं होती MEBENDAZOLE की या फिर कोई भी एंथेलमिंटिक की, जस्ट वो अपनी इफेक्ट देंगे वो ये वाले वॉर्म्स के ऊपर और उसको आपकी बॉडी में से एक्सपेल आउट करवा देंगे। तो how worm infection occurs, worm का इन्फेक्शन आपको होता है कैसे? तो अलग अलग वॉर्म्स के कारण आपको इन्फेक्शन होने के जो हम रास्ते समझे तो एक है कॉन्टामिनेटेड फूड, कॉन्टामिनेटेड वाटर और तीसरा लेक ऑफ पर्सनल हाइजीन। कि एक तो आप ऐसा फूड लेते हैं कि जिसके अंदर इस टाइप के जो अलग अलग वॉर्म्स होते हैं, लाइक टैप वॉर्म है, राउंड वॉर्म है, हुक वॉर्म, व्हिप वॉर्म, जियार्डिया या फिर कोकाई डिया जैसे जो अलग अलग वॉर्म्स होते हैं उसका कॉन्टामिनेशन फूड के अंदर है, वाटर के अंदर है, और समझो कि आप प्रॉपर पर्सनल हाइजीन नहीं रखते तो ये जो वॉर्म्स जो है वो आपकी बॉडी के अंदर एंटर हो सकते हैं और आगे जाके जो इन्फेक्शन करेंगे उसको हम कहेंगे वॉर्म इन्फेक्शंस। तो इस तरह से ये स्प्रेड होता है कि एक बार आपके फूड के थ्रू या फिर वाटर के थ्रू आपकी बॉडी में एंटर हुए तो आगे जाके वो आपकी बॉडी को क्या बना देते हैं, होस्ट बना देते हैं कि आप कहलाओगे होस्ट उनके लिए, और आपकी ही बॉडी में से ये जियार्डिया है समझो तो प्रॉपर न्यूट्रिशंस वगैरह लेगा और आपकी बॉडी से ही एनर्जी वगैरह लेकर अपनी जो है वो ग्रोथ करेगा। तो ज़रूरी है कि ये वॉर्म्स होते हैं उनको जल्दी से जल्दी आपकी बॉडी में से एक्सपेल आउट करें, तो इसीलिए हम ये एंथेलमिंटिक मेडिसिन यूज़ करते हैं। तो उसमें MEBENDAZOLE के बारे में समझे तो MEBENDAZOLE जो है वो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंथेलमिंटिक एजेंट है ऑफ बेंजी इमिडाजोल टाइप, कि इसके अंदर जो केमिकली जो स्ट्रक्चर प्रेजेंट है वो है बेंजी इमिडाजोल और ब्रॉड स्पेक्ट्रम कहा जाता है इसी के कारण because कि बहुत सारे जो वॉर्म्स होते हैं उनके सामने उसकी ये इफेक्ट मिलती है। तो it is introduce in 1972। MEBENDAZOLE जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया है 1972 के अंदर, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पिन पॉइंट रहेगा आपके लिए। And it is a subsequently introduce alternative to albendazole की समझो कि जिन लोगों को आप अल्बेंडाजोल से ट्रीट नहीं कर पाते तो उनके लिए आपके पास जो ऑप्शन रहता है MEBENDAZOLE का, कि अल्बेंडाजोल एंड MEBENDAZOLE हमें पता है कि दोनों एक दूसरे के अल्टरनेटिव्स बनते कि जिस केस में MEBENDAZOLE से ट्रीटमेंट नहीं हो सकती तो वहाँ पे आप अल्बेंडाजोल यूज़ करते हैं, और जहाँ पे अल्बेंडाजोल यूज़ नहीं कर पाते वहाँ पे आप यूज़ करते हैं MEBENDAZOLE को। तो first choice drug for worm infections like round worm, whip worm, Necator americanus and guinea worm. तो जो फर्स्ट चॉइस कही जाती है मेडिसिन, या फिर दूसरे वर्ड में हम डीओसी लिखते हैं कि ड्रग ऑफ चॉइस। तो ड्रग ऑफ चॉइस कौन से केसेस के अंदर बनता है कि जो वॉर्म्स होते हैं अलग-अलग, और उसमें भी स्पेशली जो राउंड वॉर्म वगैरह है, वीप वॉर्म वगैरह है, तो ये सभी जो वॉर्म्स है कि जो यहाँ पे लिखे कि एक राउंड वॉर्म का नाम है, दूसरा आप देखो विप वॉर्म, फिर Necator americanus and guinea worm. तो ये वॉर्म्स के लिए ये ड्रग ऑफ चॉइस कही जाती है, या फिर फर्स्ट चॉइस ड्रग के समझो कि डायग्नोसिस करके पता चला कि किसी को राउंड वॉर्म का इन्फेक्शन है, वीप वॉर्म है, तो उस वक्त आपके पास फर्स्ट चॉइस रहेगी दैट इज़ ए MEBENDAZOLE की, बिकॉज सबसे इफेक्टिवनेस रहेंगी MEBENDAZOLE की ये सब अलग-अलग वॉर्म्स के सामने। तो MEBENDAZOLE के हम डोजेस फॉर्म समझे तो उसके टैबलेट डोजेस फॉर्म अवेलेबल होते हैं कि जिसकी स्ट्रेंथ होती है 100 मिलीग्राम, कि 100 मिलीग्राम के ये MEBENDAZOLE के, अ, चीवेबल टैबलेट्स अवेलेबल होते हैं और ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंथेलमेंटिक ड्रग उसको कहा जाता है। फिर उसके जो आप दूसरे भी ब्रांड्स देखें तो चीवेबल टैबलेट्स ही उसकी अवेलेबल होती है कि जो स्ट्रेंथ है 100 मिलीग्राम के अंदर। फिर उसको आप सस्पेंशन देख सकते हैं और ये ओरल सस्पेंशन जो है वो 30 एम एल स्ट्रेंथ में रहेंगे और 100 मिलीग्राम पर 5 एम एल के डोज पे ये अवेलेबल है कि समझो कि कोई पर्सन 5 एम एल जितना ये MEBENDAZOLE का सस्पेंशन लेता है तो उसके बॉडी के अंदर 100 मिलीग्राम जितनी जो ड्रग है वो इंट्रोड्यूस होगी। तो इस तरह से ये उसके अलग-अलग हम डोजेस फॉर्म देख सकते हैं।
फिर बात करते हैं उसके टैबलेट्स की। तो टैबलेट्स किस तरह से यूज़ करने, तो MEBENDAZOLE के जो चीवेबल टैबलेट्स अवेलेबल होते हैं उसको आपको सबसे पहले आपके ओरल कैविटी के अंदर चबाना होता है बिफोर स्वेलोइंग, कि डायरेक्टली उसको स्वेलो नहीं करने, बट थोड़ी देर जैसे आप च्यूइंग गम खाते हैं उस तरह से उसको चबाना होता है बिफोर स्वेलोइंग। तो ये डायरेक्शन खास आपको पता होनी चाहिए कि किस तरह से MEBENDAZOLE के टैबलेट्स यूज़ किए जाते हैं, कि उसको स्वेलो नहीं करते, पहले आप जो है उसको चबाते हैं थोड़ी देर और उसके बाद जो है उसको स्वेलो करते हैं। तो chewable tablet must be chew completely before the swallowing, कि कम्प्लीटली आप उसको चबा लीजिए उसके बाद ही उसको स्वेलो करें। और फिर हम देखें उसके डोजेस के बारे में, तो जब राउंड वॉर्म का इन्फेक्शन किसी को हुआ है तो ऐसे केसेस के अंदर 100 मिलीग्राम आप जो है वो टैबलेट देंगे, दो टाइम देंगे और टोटल तीन डेज तक पेशेंट जो है उसको यूज़ करेंगे। इसी कारण देखो यहाँ पे जो टोटल छः टैबलेट्स दी होगी, एक दो तीन चार पाँच और ये टोटल छः टैबलेट्स। तो ये जो दो टैबलेट है वो डे वन के लिए है, फिर ये जो टैबलेट्स डे टू के लिए और तीसरे जो टैबलेट डे थ्री के लिए है। अगर समझो कि कोई टाइम आपने फिक्स कर लिया है कि ये समझो कि आप बारह बजे लेते हैं, तो ये दूसरी टैबलेट जो है वो आप समझो कि रात को सोते समय जो है वो ले सकते हैं रात को नौ बजे। तो इस तरह से ये मॉर्निंग में लिया आपने और ये ले सकते हैं नाइट के अंदर। तो फिक्स पहला टैबलेट, तीसरा और पांचवा, या फिर दूसरा, चौथा, छठा, इस तरह से प्रॉपर डे वन पे दो टैबलेट्स, डे टू पे टू और डे थ्री पे, इस तरह से टोटल छः टैबलेट का आप देख सकते हो ब्लिस्टर ही अवेलेबल होता है कि जो पेशेंट उसको यूज़ करते हैं। सेम पैटर्न फॉलो की जाएगी हुक वॉर्म्स के लिए कि उसके लिए भी हंड्रेड मिलीग्राम दिन में दो बार तीन दिन के लिए। B B D that means bis in die summentum, मतलब कि दिन में दो बार लेना है, two times in a day. फिर विप कॉम वॉर्म के लिए भी सेम उसका रहेगा कि हंड्रेड मिलीग्राम दिन में दो बार और तीन तक। तो इस तरह से टोटल छः टैबलेट जो है वो डिस्पेंस की जाती है पेशेंट को। And use up to seven days treatment may be needed in heavy trichuriasis, कि जो हैवी ट्राइचुरियासिस का इन्फेक्शन हुआ है कि ये भी एक वॉर्म्स ही है। अगर ये वॉर्म्स का समझो कि किसी को इन्फेक्शन हुआ है तो ट्राइचुरियासिस जो वॉर्म्स हैं उनके इन्फेक्शन के अंदर सेवन डेज तक भी आप जो है वो टैबलेट जो है वो दे सकते हैं कि सेवन डेज तक। फिर बात करें नेक्स्ट टैबलेट्स की, तो जब पिन वॉर्म का इन्फेक्शन की जिसको एंटेरोबियस हम कहते हैं, तो 100 मिलीग्राम सिंगल डोज, कि जो 100 मिलीग्राम है वो सिंगल Dose repeated after two to three week to kill the ova that have develop later कि 100 milligram single dose repeated after two to three week, दो से तीन वीक के बाद जो है वो आप फिर से उसको रिपीट करवा सकते हैं। फिर ट्राइचिनोलिस के अंदर 200 milligram BD for four days कि 200 मिलीग्राम के जो टैबलेट्स होते हैं उसके वो आप चार दिन तक लेते हैं, दिन में दो बार, less effective than albendazole, but ये जो है वो लेस इफेक्टिव बनता है कंपेयर टू द अल्बेंडाजोल. फिर बातें आती है हाइडेटेड डिसीज़ की, तो 200 से 400 मिलीग्राम बीडी और three times in a day for three to four week, but less effective than albendazole. तो यहाँ पे जो क्या करना है कि जब हाइड्रेटेड डिसीज़ होते हैं तो उसके अंदर सेम अल्बेंडाजोल की जगह आप MEBENDAZOLE तो यूज़ करते हैं, बट इसकी जो इफेक्ट है वो अल्बेंडाजोल से आपको कम मिलती है और ये बीडी मतलब कि दो टाइम दिया जाता है और कुछ केसेस के अंदर दिन में तीन बार भी उसको आप दे सकते हैं, बट उसके कंपेयर MEBENDAZOLE के कंपेयर में अल्बेंडाजोल की जो इफेक्टिवनेस ज़्यादा रहेगी। इसीलिए देखो यहाँ पे लिखा है कि but less effective than albendazole, कि अल्बेंडाजोल ज़्यादा इफेक्टिव है ट्राइचिनोसिस एंड हाइड्रेटेड डिसीज़ के अंदर, बट समझो कि कोई पेशेंट को अल्बेंडाजोल सूट नहीं हो रही है तो उस वक्त उसकी ट्रीटमेंट आप MEBENDAZOLE से भी कर सकते हैं, बिकॉज फर्स्ट चॉइस समझो कि अल्बेंडाजोल है तो सेकंड चॉइस आपके लिए रहेगा MEBENDAZOLE. सो जब पेशेंट अल्बेंडाजोल से ठीक ना हो तो सेकंड आपके पास चॉइस रहती है ये MEBENDAZOLE के टैबलेट से, बिकॉज ये भी हंड्रेड मिलीग्राम्स के अंदर आते हैं और ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंथेलमेंटिक है, जिसके कारण ये भी आप जो है वो प्रीफर कर सकते हैं। फिर बात आती है MEBENDAZOLE के सस्पेंशन की, तो each five M L of suspension contain hundred milligram of mebendazole, कि जब आप पाँच एम एल जितना ये MEBENDAZOLE का सस्पेंशन लेते हैं तो उसके अंदर आपको हंड्रेड मिलीग्राम जो है वो मेडिकेशन यहाँ पे मिल जाएगी। And white homogeneous oral suspension होता है ये, और ये यूज़ किया जाता है एडल्ट एंड चिल्ड्रन के लिए ओवर द टू इयर्स, मतलब कि दो साल से जो कम एज के जो चिल्ड्रन हैं उनको ये MEBENDAZOLE का सस्पेंशन नहीं देना है, सिर्फ एडल्ट और चिल्ड्रन की जिनकी एज दो साल से ज़्यादा है उनके लिए ही MEBENDAZOLE सूटेबल है। और उसका हम डोजिंग देखें तो पाँच एम एल आप ले सकते हैं कि ये जो ऊपर डोजिंग के लिए जो कप दिया जाता है कि ये वाला ऊपर की ओर जो कप दिया होता है, तो ये कप को यूज़ करके ही आपको प्रॉपर पाँच एम एल जितना जो है कंटेंट लेना है और पेशेंट को जो है वो देना होता है।
सेकंड डोज जो है वो दो वीक के बाद लेना होता है कि second dose is taken after two week की, समझो कि वीक वन में आपने लिया है तो एग्जैक्ट दो वीक बाद मतलब कि पंद्रह दिन के बाद या फिर फोर्टीन डेज़ के बाद जो है वो आप सेकंड डोज जो है उसका लेते हैं। Don't use for children below the two years. तो ये आपके लिए खास WARNING भी हम कह सकते हैं कि मेबेंडाजोल को दो साल या फिर उससे छोटे बच्चों को जो है वो यूज़ नहीं किया जाता है कि don't use for children below the two years. तो ये खास ध्यान रखिए। उसके BASIC USE तो पैरासाइटिक जितने भी वॉर्म्स है उनके लिए यूज़ किया जाता है, राउंड वॉर्म्स के लिए यूज़ किया जाता है। फिर तीसरे हम देखिए तो that is a hook worm की ये जो हुक जैसे शेप के जो वॉर्म्स होते हैं ये वाले, कि ये जो हुक जैसा पूरा शेप बनता है ये हुक वॉर्म्स के लिए। फिर ये जो राउंड वॉर्म होते हैं इस टाइप के उनके लिए। उसके बाद पिन वॉर्म्स के लिए कि पिन जैसे शेप के होते हैं, थ्रेड जैसे दिखने वाले थ्रेड वॉर्म, विप वॉर्म की जो इस टाइप के ये विप वॉर्म्स आप देख सकते हैं। उसके बाद पीडियाट्रिक जिआरडियासिस के अंदर and intestinal coccidia as well as hydatid disease. But यहाँ पे कंडीशन ये है कि दो साल या फिर उससे कम एज के चिल्ड्रंस को ये दिया नहीं जाता। सो दो साल के ऊपर की एज के जितने भी चिल्ड्रन हैं उनके लिए ये पेडियाट्रिक जिआरडियासिस के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। MEBENDAZOLE की अब मैकेनिज्म ऑफ एक्शन समझे तो mebendazole affect the permeability of the cell membrane thereby killing the worms. तो वॉर्म्स को किस तरह से किल करता है, तो परमिएबिलिटी जो होती है ऑफ द सेल मेम्ब्रेन उसको अफेक्ट करता है। तो ये किस तरह से अफेक्ट होता है, तो ये जो कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो हम कहते हैं कि ये भी एक टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिज्म ही है, और ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वॉर्म्स, तो उनको अपनी ग्रोथ करवाने के लिए अच्छे से उनका सेल वॉल वगैरह के सेल मेम्ब्रेन्स के डेवलपमेंट के लिए जो है एज वेल एज उनका जो सेल स्ट्रक्चर उनको सेटअप करना है, तो उसके लिए ज़रूरत पड़ती है ये माइक्रोट्यूब्यूल्स की। तो माइक्रोट्यूब्यूल्स कैसे बनते हैं, तो उनके लिए ये ट्यूब्यूल इनके जो डाइमर्स होते हैं वो पॉलीमराइजेशन करके माइक्रोट्यूब्यूल जो है वो डिज़ाइन करते हैं कि दो डाइमर फिर और दो, इस तरह से बहुत सारे ये सब डाइमर देखो यहाँ पे जो है वो सेट हो गए, और ये डाइमर एक दूसरे के साथ कंबाइन होके बनाते हैं उसका पूरा पॉलीमर की जिसको हम कहते हैं माइक्रोट्यूब्यूल। अब ये जो हमारी मेडिकेशन क्या करती है कि जब आप MEBENDAZOLE देते हैं तो MEBENDAZOLE इस टाइप से यहाँ पे आप देखो कि MEBENDAZOLE इनहिबिट करता है ये डाइमर को पॉलीमर के अंदर कन्वर्ट होने से।
Blocking the polymerization of the tubulin dimer, कि ट्यूबुलिन के डाइमर्स का जो पॉलीमराइजेशन होता है वो ही रोक देता है, जिसके कारण ये माइक्रोट्यूब्यूल का प्रॉपर फॉर्मेशन नहीं होगा। माइक्रोट्यूब्यूल नहीं होगी तो जो सेल को अपने कंपोनेंट्स डिज़ाइन करने के लिए एक सेल मेम्ब्रेन डेवलप करनी है, उसकी परमिबिलिटी आपको जो प्रॉपर चाहिए, एज वेल एज जो प्रॉपर सेल स्ट्रक्चर डेवलप करना है वो वहाँ पे नहीं होगा, जिसके कारण आगे जाके ये जो वॉर्म है वो उनकी डेथ हो जाती है। That means the medicine killing this type of worms, और फिर वो वॉर्म्स आपकी बॉडी में से जो एक्सपेल आउट हो जाएंगे कि फीसिस के थ्रू, स्टूल के थ्रू आपकी बॉडी में से एनस रूट से जो है वो बाहर निकल जाएंगे, और इस तरह से ये MEBENDAZOLE अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देती है। तो यहाँ पे सेकंड पॉइंट में लिखा है कि mebendazole act by inhibiting the production of microtubules, कि माइक्रोट्यूब्यूल का प्रोडक्शन इनहिबिट कर देगा via binding to colchicine binding site of beta tubulin and therefore blocking the polymerization of tubulin, कि जो बीटा ट्यूबुलिन होता है उसकी बाइंडिंग साइट को इनहिबिट करता है, जिसके कारण ये डाइमर जो है वो पॉलीमर के अंदर कन्वर्ट नहीं हो पाते, जिसके कारण आगे जाके इनकी ग्रोथ जो है वो अटक जाती है और वो जो है वो धीरे धीरे किल हो जाते हैं। उसके हम साइड इफ़ेक्ट समझे तो सबसे पहले जो उसकी side effect that is nausea and vomiting, कि जिन लोगों को ये MEBENDAZOLE यूज़ करते हैं तो उनको ये एक साइड इफ़ेक्ट डेवलप होती है, that is a nausea and vomiting. दूसरा जो है वो एब्डोमिनल पेन होता है, कि यहाँ पे जो एब्डोमिन का जो पोर्शन है वहाँ पे आपको एब्डोमिनल पेन होता है। फर्स्ट हम आपने समझा नोजिया वॉमिटिंग। तीसरा जो है वो डायरिया की कंडीशन फॉर्म होती है कि अगर इसका ओवरडोज होता है, कि ओवरडोज के अंदर प्रॉब्लम हो सकता है डायरिया का। सो जो हमने डोज जो डिस्कस किया कि 100 मिलीग्राम समझो कि दिन में दो टाइम ही लेना है, एक मॉर्निंग और एक नाइट, तो दो ही टैबलेट लीजिए। ऐसा नहीं कि आप एक और टैबलेट ज़्यादा खा लेंगे तो आपका जल्दी से क्योर होगा, बट प्रॉपर जो है वो उसके डोजेस के अकॉर्डिंग टू मेडिकेशन लेनी है जिससे ये SIDE EFFECTS डेवलप ना हो। चौथा साइड इफ़ेक्ट हम देखें तो लॉस ऑफ हेयर की, जिसको एलोपेसिया हम कहते हैं, कि ये देखो इस टाइप से हेयर फॉल या फिर हेयर लॉस जो होना, तो हेयर लॉस एक उसका एक मेजर साइड इफ़ेक्ट कह सकते हैं कि जब उसको ओवरडोज के अंदर यूज़ किया जाता है। पांचवा हम देखें तो इस टाइप के एलर्जिक रिएक्शन, कि जो स्किन के ऊपर एलर्जिक रिएक्शंस, रैशेस वगैरह डेवलप होना, ऐसे साइड इफ़ेक्ट डेवलप हो गए कि जब आप उसको ओवरडोज के अंदर यूज़ करते हैं, एक्सेसिव यूज़ करते हैं। फिर पांचवा हम देखें तो ग्रेन्युलोसाइटोपेनिया, मतलब कि decrease in peripheral blood granulocytes, कि आपके ब्लड के अंदर ये जो ग्रेन्युलोसाइट्स होते हैं इनकी जो संख्या है वो कम होना, कि उनके जो जितने नंबर होते हैं वो धीरे धीरे रिड्यूस होना, कि जब आप लॉन्ग टाइम तक इसको यूज़ करते हैं, एक्सेसिव यूज़ करते हैं, ओवरडोज में यूज़ करते हैं, तभी ये SIDE EFFECTS जो है वो डेवलप होती है। फिर बात करें उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के, तो सबसे पहले contraindicated in pregnancy. So pregnancy के दौरान उसको यूज़ ना करें, do not use during the pregnancy. दूसरा हम देखें तो patient who have shown hyper sensitive to the product और मे और एनी कंपोनेंट ऑफ MEBENDAZOLE के, समझो कि आपको MEBENDAZOLE या फिर उसके रिलेटेड जो कंपाउंड होते हैं, जितने भी बेंजोइमिडाजोल्स होते हैं, लाइक अल्बेंडाजोल है, MEBENDAZOLE है, थायोबेंडाजोल है, तो इन सब की आपको हाइपर सेंसिटिविटी है कि समझो कि आप अल्बेंडाजोल MEBENDAZOLE यूज़ करते हैं और तुरंत आपको ऐसे एलर्जिक रिएक्शंस होते हैं, हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है, तो उसको यूज़ ना करें। Third that is a children less than two years of age, कि जो छोटे बच्चे हैं और उसमें भी स्पेशली दो साल से कम एज के जो चिल्ड्रन है उसके लिए ये जो है वो कॉन्ट्राइंडिकेशन के लिस्ट में यूज़ ना करें। तो ये नोट खास समझ ले कि for children less than two year albendazole suspension single dose five M L is enough. कि अब आपके माइंड में क्वेश्चन ये गएगा कि MEBENDAZOLE समझे कि दो साल या फिर उससे कम एज के छोटे बच्चों को नहीं दे सकते, तो कौन सी मेडिसिन दे तो children less than two year और योर एज अल्बेंडाजोल का जो सस्पेंशन आता है और उसमें भी सिर्फ सिंगल डोज पाँच एम एल वाला इनफ है दो साल या या फिर उससे कम एज के ये से चिल्ड्रंस के लिए। तो ये खास ध्यान रखें कि जो टू ईयर या फिर उससे कम एज के जो पेशेंट है उनको गलती से भी MEBENDAZOLE आप ना दें, उनके लिए अल्बेंडाजोल ही ओके है। बट एज समझो कि दो साल से ज़्यादा है तो आप MEBENDAZOLE को यूज़ कर सकते हैं। तो ये था हमारा special lecture about the mebendazole, जिसमें डिटेल स्टडी की हमने। तो ये जो लेक्चर नोट्स आप PHARMAROCKS के ऐप ऊपर एक्सेस कर सकते हैं। Thank you for watching. Join करिए व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। So good luck and all the best.